Hello everyone, welcome to learnerbee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class VIII History की बुक का chapter 6, Weavers, Iron smelters and Factory Owners. तो देखिए, Weavers होते हैं बुनकर, Iron smelters जो आयरन को पिघलाते हैं और उसका काम करते हैं, और Factory Owners जिनकी फैक्ट्रियाँ होती हैं। तो इनके बारे में बेसिकली इस चैप्टर में, इससे पहले हम लोगों ने फार्मर्स वगैरह के बारे में काफ़ी कुछ देख लिया है ना, और आर्मी वालों के बारे में। इसमें हम लोग इंडस्ट्रियलाइजेशन, जो कि इंडस्ट्रीज़ थी, उसमें वर्कर्स थे, कौन-कौन कारीगर थे, उनके बारे में देखने वाले हैं। तो ये जो पिक्चर है ये सूरत की पिक्चर है। सेवनटीन सेंचुरी में जो सूरत था गुजरात में, मतलब सूरत है गुजरात में, उस वेस्ट कोस्ट है इंडिया का। जैसे कि अगर सपोज करिए ये इंडिया का मैप आप बनाइए ऐसे करके, तो यहाँ पे ऐसे यहाँ गुजरात आता है ना, गुजरात में सूरत पड़ता है। तो सूरत में ना बहुत ज़्यादा ट्रेड हुआ करता था, व्यापार हुआ करता था, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोर्ट था, काफ़ी इंपॉर्टेंट बंदरगाह था ये हमारे इंडियन ओशन में। और इंग्लिश हो गए, इंग्लिश यानी कि अंग्रेज़, ब्रिटिश और डच हो गए, डच जो नेदरलैंड्स वाले हैं, ये ट्रेड काफ़ी ज़्यादा किया करते थे इस सूरत वाले पोर्ट से। सेवनटीन सेंचुरी तक ये पोर्ट काफ़ी ज़्यादा फला फूला था और सेवनटीन सेंचुरी के बाद एटीन सेंचुरी आते आते सूरत के पोर्ट की इम्पोर्टेंस पहले की अपेक्षा काफ़ी कम हो गई थी। इस चैप्टर में हम स्टोरी पढ़ेंगे क्राफ्ट्स की, इंडस्ट्रीज़ की of India during British rule by focusing on two industries, textile और आयरन एंड स्टील। तो ये जो चैप्टर है, इस चैप्टर में हम लोग पढ़ने वाले हैं कहानी क्राफ्ट्स की, इंडस्ट्रीज़ की। क्राफ्ट जैसे कि बुनकर हो गए, लोहार हो गए, है ना, अलग-अलग टाइप के क्राफ्ट्स के बारे में। और मेनली दो इंडस्ट्रीज़ पे फोकस करेंगे, टेक्सटाइल जो कि कपड़े की इंडस्ट्री होती है और आयरन एंड स्टील, लोहा, स्टील, ये सब बनाने वाली जो इंडस्ट्री होती है, इस पर हम इस चैप्टर में फोकस करेंगे। ये दोनों ही इंडस्ट्री काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही हैं। मॉडर्न वर्ल्ड जो आया है ना, आज हम इतना इंडस्ट्रियलाइजेशन देखते हैं, इतने मतलब बड़े-बड़े शहर देखते हैं, फैक्ट्रियाँ देखते हैं, बिल्डिंग्स देखते हैं। बिल्डिंग्स में क्या लगता है? लोहा लगता है। हम क्या पहनते हैं? कपड़े पहनते हैं। तो इन इंडस्ट्रीज़ में कितना रिवॉल्यूशन आया पूरे वर्ल्ड में, कितना बदलाव आया, वो हम देखने वाले हैं। Machine, uh, mechanised production of cotton textile made Britain the foremost industrial nation in the nineteen century. तो जो मैकेनाइज्ड प्रोडक्शन था, मतलब फैक्ट्रियों में जो कपड़े का प्रोडक्शन होने लगा था, इसकी वजह से ब्रिटेन इंडस्ट्रियल नेशन, जो कारीगर मतलब जो होते हैं ना, फैक्ट्रियाँ होती हैं, वहाँ पे बहुत ज़्यादा लगने लगी थी, इससे वो काफ़ी ज़्यादा आगे निकल गया था ब्रिटेन। आयरन और स्टील इंडस्ट्री जो है वो ग्रो करनी शुरू हुई थी एटीन हंड्रेड फिफ्टीज़ में, और ब्रिटेन को वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड कहा जाने लगा था। वर्कशॉप ऑफ द वर्ल्ड मतलब दुनिया का जो कारखाना है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा फैक्ट्रीज हैं, बहुत ज़्यादा लोग काम करते हैं, ब्रिटेन दुनिया का कारखाना बन गया था, वर्कशॉप बन गया था जहाँ पर काम होता है। इंडस्ट्रियलाइजेशन जो है ब्रिटेन में, उसको हम लोग कनेक्शन करके देख सकते हैं, जो इंडिया को जीता गया और इंडिया को गुलाम बनाया गया भारत को, उससे हम कनेक्शन करके देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे इतना ज़्यादा सामान बनने लगा था कि उनको बेचने के लिए भी तो चाहिए था, फिर उनको रॉ मटेरियल चाहिए था, क्योंकि वहाँ पे कॉटन नहीं उगता है, कॉटन वो इंडिया से ले जाते थे और कपड़ा बना करके अपनी इंडस्ट्रीज़ में इंडिया में बेचते थे। तो उनको बहुत सारी चीज़ों के लिए अब देश चाहिए थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी जो थी उसको व्यापार में इंटरेस्ट था, व्यापार से उन्होंने देशों पे कब्जे करने शुरू कर दिए थे और यही पैटर्न पूरी दुनिया में चला था लगभग कई 200-300 सालों तक। तो लेट एटीन सेंचुरी आते आते कंपनी जो है इंडिया से गुड्स सामान खरीद रही थी। देखिए गुड्स का मतलब होता है सामान, तो इंडिया से वो सामान खरीद रही थी और इंग्लैंड और यूरोप को एक्सपोर्ट कर रही थी, वहाँ बेच रही थी और बहुत ज़्यादा प्रॉफिट वो कमा रही थी। इंडस्ट्रियलाइजेशन का जब ग्रोथ हुआ ना तो ब्रिटेन के इंडस्ट्रियलिस्ट ने देखा कि इंडिया का मार्केट बहुत ज़्यादा बड़ा है, तो अब हम यहाँ पे सामान खरीदने की बजाय यहाँ पे हम सामान बेचेंगे, जो हम मैन्युफैक्चर करेंगे फैक्ट्रीज़ में वो सामान हम लोग बेचेंगे। और इस तरीके से ब्रिटेन का सारा सामान इंडिया में बाढ़ की तरह आने लगा, बहुत ज़्यादा। तो अब वहाँ पे तो बाढ़ की तरह इंडिया में सामान आने लगा, तो इंडिया के जो क्राफ्ट पर्सन्स थे उनका क्या हुआ वही हम देखेंगे अब इस चैप्टर में। अब देखिए ये जो हाथी जैसा है इसको बोलते हैं पटोला। पटोला, पटन पटोला, मतलब पटोला गुजरात वाले रीजन में, पटन भी वहीं पे, तो आपने सुना होगा शायद कपड़ा पटन पटोला है ये। तो पटोला जो है वूवन मतलब बुना जाता था सूरत, अहमदाबाद में और पटन में। Highly valued in Indonesia, Indonesia में इसका काफ़ी ज़्यादा मार्केट था। पूरी वर्ल्ड में देखिए कितना खूबसूरत सा है, इसको काफ़ी ज़्यादा इसकी डिमांड थी पटन पटोला की। तो इंडियन टेक्सटाइल और वर्ल्ड मार्केट, देखिए टेक्सटाइल जो है ना, टेक्सटाइल शब्द जो है इसका मतलब होता है कपड़ा। इंडिया का कपड़ा और पूरे वर्ल्ड में किस तरीके से उसको पसंद किया गया, क्या किया गया, वो बात करी जाएगी इसमें। 1715 से पहले ब्रिटिश ने जो है, अ, 1750 से पहले ब्रिटिशर्स जो है व्यापार करते थे, बट इसके बाद वो बंगाल पे राज करने लगे और in Bengal India was by far the world's largest producer of cotton textile. तो 1750 तक तो वर्ल्ड का सबसे ज़्यादा कपड़ा जो है बंगाल में ही जो प्रोड्यूस किया जाता था। इंडिया की जो टेक्सटाइल थी ना वो बहुत ही ज़्यादा रिनाउंड थी, मतलब बहुत ज़्यादा उसको पसंद किया जाता था क्योंकि उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती थी एंड एक्सक्विजिट क्राफ्ट्समैनशिप, जो उसके कारीगर होते थे ना वो भी बहुत ज़्यादा पसंद किए जाते थे और एक्सट्रीमली बहुत ही ज़्यादा ट्रेड होता था साउथ ईस्ट एशिया में, Java, Sumatra, Penang, west and central Asia में इसका काफ़ी ज़्यादा व्यापार भी किया जाता था कपड़े का। सिक्सटीन सेंचुरी में यूरोप की जो ट्रेडिंग कंपनीज थी ना वो इंडिया से कपड़ा खरीदती थी और यूरोप में जा कर के बेचती थी। और इसकी मेमोरीज हमें देखने को मिलती हैं जो कि डॉक्यूमेंट्स है ना कि अलग-अलग लैंग्वेजेस में भी, इंग्लिश में भी, कि वहाँ का कपड़ा, इंडिया का कपड़ा कितना अच्छा होता है। और काफ़ी सारे इसकी वजह से अलग-अलग, अ, शब्द भी इस्तेमाल किए जाने लगे। जो जिस जगह से आते थे ना, जिस जगह का वो कपड़ा होता था उस नाम से ही वो, अ, जो है कॉटन का कपड़ा ही होता था बेसिकली, बट अलग-अलग नामों से वो प्रसिद्ध हो जाता था जो दूसरे देशों में उसको बोलने लगे थे। तो इसकी ही स्टोरी हम लोग देखने वाले हैं इंडिया के कपड़े की। पहले तो वर्ड्स टेल हिस्ट्रीज, तो शब्द जो है वो हिस्ट्री बताते हैं।
यूरोपियन ट्रेडर्स जो थे ना, उन्होंने सबसे पहले एनकाउंटर किया fine cotton clothes from India carried by Arab merchants in Mosul in present day Iraq. तो इराक जो है इस टाइम वहाँ पे मोसूल एक जगह है। तो यूरोपियन ट्रेडर्स जो यूरोप के व्यापारी थे ना, उनको इंडिया का कपड़ा पहले सबसे पहले अरब में मिला था, इराक में। तो उन्होंने जो फाइन वूवन टेक्सटाइल था ना, उसको मुसलिन कहना शुरू कर दिया, क्योंकि वो मोसूल में मिला था तो मोसूल से उनकी टंग अलग थी, उनसे मोसूल नहीं बोला गया तो उन्होंने मुसलिन बोलना शुरू कर दिया और उस कपड़े को मुसलिन ही कहा जाने लगा। तो फाइनली वूवन टेक्सटाइल मतलब बहुत ही गजब का कपड़ा होता था, उसको मुसलिन कहा जाता था। जब पोर्टुगीज़ इंडिया आए तो उन्होंने वो मसालों की सर्च में आए थे, हमारे देश के केरला वाले रीजन में खूब मसाले होते हैं, सर्च ऑफ स्पाइसेस आए थे वो वो कैलिकट में आए तो जो Kerala coast in the south west Asia, तो सॉरी साउथ वेस्ट इंडिया वाला जो पार्ट है केरला में पोर्टुगीज़ लोग आए तो वहाँ पे भी इन लोगों ने कॉटन टेक्सटाइल लेके गए यूरोप को और मसाले भी लेकर आए। और तो उस कपड़े को उन्होंने क्या कहा, कैलिको कहा, जो कि कैलिकट, कैलिकट जगह है केरला में, तो उस कपड़े का नाम कैलिको पड़ गया। जैसे ही मोसूल से जो कि यूरोपियंस को इंडिया का कपड़ा मोसूल में मिला था तो उसको मुसलिन के कहा जाने लगा। ऐसे ही कैलिकट से जो कपड़ा गया उसको कैलिको कहा जाने लगा और कैलिको कॉटन टेक्सटाइल के लिए एक जनरल नेम बन गया। तो ये ना चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये क्या है, कैलिको क्या है, ये मुसलिन क्या है, ये ये टेक्सटाइल है, ये कपड़ा है, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट है ये। तो काफ़ी सारे other words which point to the popularity of Indian textile, काफ़ी और भी शब्द हैं जो कि पॉपुलैरिटी कितनी ज़्यादा थी वेस्टर्न मार्केट में इंडियन कपड़े की, वो हमें पता लगता है फिगर थ्री में। ये देखिए यहाँ पर कि ये अलग-अलग इतना इतना डिमांड है कि कितना डिमांड है, कितना प्रॉफिट हुआ, कितने का आया, ये सारा का सारा पूरा उनका ब्यौरा रखा जाता था। तो काफ़ी सारे वर्ड्स जो थे इंडिया के पॉपुलर थे वेस्टर्न मार्केट्स में, हम लोग इस किताब में देख सकते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी के रिप्रेजेंटेटिव्स जब 1730 में कलकत्ता आए थे तो अलग-अलग टाइप का कपड़ा उन्होंने खरीदा था। ऑर्डर बुक में देखा था कितने ज़्यादा five lakh eighty nine thousand pieces of clothes जो हैं इस ऑर्डर बुक में हमें मिलते हैं, और 98 वैरायटीज़ थी कॉटन की और सिल्क की, जो कि अंग्रेज़ यहाँ से लेकर के जाते थे, व्यापार करते थे। अंग्रेज़ ही नहीं, अलग-अलग देश में जाता था इंडिया का कपड़ा। और कॉमन नेम यूरोप का था trade as piece goods, usually woven clothes pieces that were twenty yards and one yard wide. तो इन सब क्लोथ्स का इतने मेजरमेंट्स का व्यापार किया जाता था। तो पेज है ईस्ट इंडिया बुक की कंपनी का, नोटिस करिए कि मतलब आराम से इसको रखा गया है कि इंडिया में कितना प्राइस है, लंदन में कितना है, ये सारा का सारा पूरा इसमें ब्यौरा दिया गया है। तो अलग-अलग नाम भी आप लोगों को इसमें देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए क्या क्या नाम है इनके, अदिताज, डिल्लो, दित्तो, और बंदना और चिल्लास, तो अलग अलग नाम है यहाँ पर। तो कुछ नाम हम देखेंगे, जैसे कि अलग अलग वैरायटी ऑफ क्लोथ होती थी। इसमें से कुछ पीस जो है बल्क में ऑर्डर किए जाते थे, were printed cotton clothes called chintz, chaos और खासा एंड बांधना। तो बांधना हो गया और चिंत हो गया, ये सारे कपड़ों के नाम हैं, आप लोग को याद है। जैसे कैलिकोस था, है ना, और मुस्लिन था, इसी तरीके से चिंत हो गया, बांधना हो गया, क्वाजेज हो गया। और do you know where the English term chintz come from? तो आपको पता है कि जो इंग्लिश टर्म चिंट्स है ये कहाँ से आता है? ये हिंदी शब्द चित्त से होता है। चित्त का मतलब होता है ऐसा कपड़ा जो काफ़ी मतलब स्मॉल और कलरफुल फ्लावरी डिज़ाइन होता है। तो चित्त कपड़ा कहते हैं ना कि बहुत सारे कलर्स हैं और छोटे छोटे सा उस पर डिज़ाइन है। तो जो ये चिंत है, ये चित्त वहीं से निकला है, चित्त से चित्त निकला है। इसमें छोटा छोटा कलरफुल फ्लावरी डिज़ाइन हमें देखने को मिलता है। From sixteen eighties there started a craze for printed Indian cotton textile in England and Europe, mainly for their exquisite floral design. तो क्योंकि इतना प्यारा प्यारा फूलों वाला डिज़ाइन होता था ना, ये बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गया था यूरोप में। फाइन टेक्सचर, कितना अच्छा कपड़ा होता था और थोड़ा सस्ता भी होता था। एक समय पर रिच पीपल जो थे इंग्लैंड के, इंक्लूडिंग क्वीन, क्वीन भी इंडिया का ही फैब्रिक, इंडिया का ही कपड़ा जो है क्वीन भी पहना करती थी। सिमिलरली जो शब्द है बांधना, जिसको now refers to any brightly coloured and printed scarf और फॉर द नेक और हेड। तो बांधना मतलब सर पर बांधना, कलरफुल से स्कार्फ होता है। ओरिजिनली ये टर्म डिराइव फ्रॉम वर्ड बंधना, हिंदी फॉर टाइंग। बांधना मतलब होता है ना बांधना, टाई कर दो। इसमें काफ़ी ज़्यादा ब्राइट कलर के होते थे और टाइंग एंड डाइंग इस तरीके से। देखिए ये चिंत क्लोथ है, ये वाला जो है ना ये चिंत है, जो कि मसूलीपट्टनम आंध्र प्रदेश में होता था। फाइन चिंत ईरान और यूरोप को जाता था। कितना प्यारा सा कपड़ा है। और ये बांधना डिज़ाइन है, मतलब छोटे छोटे जो स्कार्फ होते हैं आप भी देखते हैं ना, काफ़ी कलरफुल से आते हैं, वही बांधना जो है कपड़ा, इसका बीच में लाइन भी बनाई जाती थी कि यहाँ से आपको इसका पार्टीशन करके बांधना है, तो ये भी बता दिया जाता था। तो काफ़ी सारे क्लोथ्स होते हैं, were other clothes in order book that were noted. तो ऑर्डर बुक ये जो थी हमने देखा था ना, ये वाला पेज था, इसमें और भी हम लोगों को क्लोथ्स देखने को मिलते हैं, जहाँ कासिम बाज़ार, पटना, कलकत्ता, उड़ीसा, चारपुर, अलग अलग जगह से आए हुए और वाइड स्प्रेड, मतलब काफ़ी ज़्यादा ये पॉपुलर हो गए थे दुनिया के अलग अलग पार्ट्स में। दुनिया के अलग अलग पार्ट्स में ना इंडिया का जो क्लोथ था वो काफ़ी ज़्यादा फेमस हो गया था। अब आता है Indian textile in European market. तो यूरोप में, वहाँ विदेशों में इंडिया का जो कपड़ा था वो किस तरीके से उसकी डिमांड रहती थी, कितना पसंद किया था किया जाता था। अर्ली एटीन सेंचुरी की अगर हम बात करें, worried by the popularity of Indian textile, early eighteen century में जो इंडिया का कपड़ा था उसकी पॉपुलैरिटी से, इंडिया के वूल से, सिल्क मेकर्स जो इंग्लैंड के थे ना वो काफ़ी ज़्यादा मतलब परेशान हो गए थे कि भाई इंडिया से ही कपड़ा आने लगेगा सारा का सारा, तो हम कैसे ग्रो करेंगे। तो उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया था कि इंडिया से ये सारा कपड़ा ना ला, लाया जाए। कहाँ पर? इंग्लैंड में। 1720 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक एक्ट अनाउंस कर दिया था, एनेक्ट कर दिया था कि भाई कोई भी प्रिंटेड कॉटन टेक्सटाइल जो कि चिंत है वो इंग्लैंड में नहीं यूज़ होगा। इंटरेस्टिंग एक्ट जो है उसको कैलिको एक्ट कहा गया। तो कैलिको एक्ट नाम था उसका, और उसमें कहा कि इंडिया का ये चिंत कपड़ा जो है ये नहीं आएगा, ब्रिटेन में बैन हो गया है और मौत तक की सज़ा इसमें दी जाती थी, इस तरीके का था। तो देखिए आप कितना ज़्यादा वो डर रहे थे हमारे व्यापार से कि उनका व्यापार ख़त्म हो जाएगा। फिर आकर के 200 साल बाद उन्होंने हमारा व्यापार ख़त्म कर दिया। तो यही होता है। टेक्सटाइल इंडस्ट्री जो है उस समय पर 1600 के टाइम पे शुरू हुई थी इंग्लैंड में, और वो इंडिया के जो टेक्सटाइल था, इंडिया का कपड़ा था, उसके साथ वो कम्पीट कर ही नहीं पा रही थी। इसलिए जो इंग्लिश थे, इंग्लिश प्रोड्यूसर्स, वहाँ के लोगों को, वहाँ के व्यापारियों को एक सिक्योर मार्केट चाहिए था, इसलिए वो चाहते थे कि इंडिया के कपड़े की एंट्री उनके देश में बिल्कुल बंद हो जाए। First to grow under government protection was the calico printing industry. तो Indian designs were now imitated and printed in Britain. तो इंडिया के जो डिज़ाइन होते थे ना, उसकी कॉपी करके वहाँ पे प्रिंट किया जाता था, और वाइट मूसलिन और द अनब्लीच्ड इंडियन क्लोथ। तो कपड़ा तो इंडिया से ही मंगाया जाता था, उसका तो उनके पास होता ही नहीं था, मगर उसका जो डिज़ाइंड क्लोथ था ना वो ज़्यादा महँगा होता था, वो इंडिया से मंगाना इन्होंने प्रोटेस्ट करके बंद करवा दिया था, और उस पर खुद ही डिज़ाइन करते थे, इंडिया की कॉपी ही करते थे बेसिकली। कॉम्पिटिशन जो था इंडियन टेक्सटाइल का, इंडियन टेक्सटाइल से जो कंपटीशन नहीं कर पा रहे थे, इसकी वजह से क्या हुआ, वहाँ पे स्पिनिंग जेनी भी हुई कि भाई कंपटीशन नहीं हो रहा तो सस्ते में बेचो। तो 1764 में वहाँ पे स्पिनिंग जेनी जो है इन्वेंट कर दी जॉन के ने, विच इंक्रीज, इसकी वजह से क्या हुआ, ट्रेडिशनल स्पिंडल धीरे धीरे करके पहले कपड़ा बनता था, फिर स्पिनिंग जेनी से बहुत ही जल्दी जो है कपड़ा बनने लगा। ये मशीन एक सिंगल वर्कर चला सकता था, उसमें बहुत सारी स्पिंडल होती थी और एक व्हील घुमाओ, मतलब पहिया घुमाओ और स्पिंडल रोटेट हो जाता था, उसके क्या होता था, बहुत ही आसानी से वो कपड़ा बुन जाता था। स्पिनिंग जेनी के इन्वेंशन से भाई मज़ा आ गया इन लोगों को, तो इनका बहुत जल्दी कपड़ा बुनने लगा। फिर उसके बाद किसने करा था स्पिनिंग जेनी का इन्वेंशन, जॉन के ने। और फिर उसके बाद क्या हुआ कि स्टीम इंजन का इन्वेंशन कर दिया रिचर्ड आर्कवर्ट ने 1786 से। इससे तो भाई रिवॉल्यूशनाइज हो गया, फिर तो कपड़ा बहुत ही ज़्यादा सस्ता और बहुत ही जल्दी बनने लगा। तो बहुत ज़्यादा सस्ता कपड़ा बहुत जल्दी जल्दी बनने लगा। तो स्टीम इंजन और स्पिनिंग जेनी से इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन में मतलब बिल्कुल बाढ़ सी आ गई। फिर तो सारा का सारा काम इंडस्ट्री में होने लगा, तो एक वर्कर कितना काम कर पाएगा मशीनों के कंपैरिजन में, है ना। तो वहाँ का कपड़ा बहुत ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगा। फिर इंडियन टेक्सटाइल फिर भी काफ़ी ज़्यादा डोमिनेट कर रही थी वर्ल्ड को एटीन सेंचुरी तक भी। यूरोपियन ट्रेडिंग कंपनीज जैसे कि डच हो गए, फ्रेंच हो गए, इंग्लिश हो गए, वो काफ़ी ज़्यादा प्रॉफिट कमा रहे थे इंडिया से कपड़ा खरीद के वहाँ बेचते थे, खूब प्रॉफिट कमाते थे। कंपनीज जो कि कॉटन और सिल्क परचेज करती थी इंडिया से, वो पहले तो इम्पोर्ट करती थी सिल्वर, मतलब यहाँ से वो कपड़ा किसमें खरीदते थे, चांदी बेच, वो हमें चांदी देते थे, हम उन्हें कपड़ा देते थे। तो पहले तो यही चलता था, बट जैसे कि चैप्टर टू में आपने देखा कि जैसे ईस्ट इंडिया कंपनी ने पॉलिटिकल पावर ले ली, उन्होंने कब्जा कर लिया, तो बस अब कोई वहाँ से सिल्वर आता ही नहीं था, और अब वो कोई प्रेशियस मटेरियल जो यहाँ से करा खिट्टा करते थे वो उसी से वो कपड़ा खरीद लेते थे, वो भी बहुत ज़्यादा सस्ते दामों पर। तो अब उनकी चांदी भी नहीं इंडिया में आती थी, पहले तो खूब आती थी यहाँ, तो उन्हें चांदी हो गई, चांदी हो गई तो यहीं से तो बना है ये कि आ, मतलब खूब सारा कपड़ा बेच दिया, खूब सारी चांदी मिल गई तो चांदी हो गई। तो इस तरीके से कहावतें बनी हुई हैं, देख रहे हैं आप। तो वही ईस्ट इंडिया कंपनी जो है उसने काफ़ी ज़्यादा पॉलिटिकल कंट्रोल कर लिया था बंगाल पे। अब उसको कोई भी प्रेशियस मेटल, कोई कीमती जेवर वगैरह बेच देने नहीं पड़ते थे और आराम से वो रिवेन्यू जो है कर इकट्ठा करते थे पीजेंट से, ज़मींदार से इंडिया में, और उसी से इंडिया का कपड़ा खरीद लिया करते थे। तो स्पिनिंग जेनी, और ये देखिए ये व्यू दिखा रखा है कि किस तरीके से व्यापार हो रहा है कोची पर। डच सेटलमेंट थी कोची में और कैसे वहाँ पे व्यापार चल रहा था, इसके बारे में ही हमें इस पिक्चर में दिखाया गया है। अब आता है major centre of weaving in the country. तो वीविंग जहाँ पर बुनाई होती थी, मेजर सेंटर आप इस मैप में देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए कि देखिए गोवा में और मतलब अलग अलग जगह मेजर वीविंग सेंटर हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो चिंत कहाँ पे मिलता है, सिल्क जहाँ पे ट्रायंगल है वहाँ पे सिल्क मिल रहा है, और प्लेन वाइट, तो अलग अलग आप लोग देख सकते हैं। अब वीविंग सेंटर थे, मैप में आपको समझ में आ जाएगा कि टेक्सटाइल प्रोडक्शन कहाँ पे होता था, ज़्यादातर उन इलाके में होता था जहाँ से बाहर भी भेजा जा सके। तो यही देखिए इनिशियली कहाँ पर है, जो बिल्कुल कोने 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 पर है, जहाँ पर पोर्ट्स है पास में, अलग अलग जगह भेजा जा सके। तो यहाँ से फिर इधर पोर्ट्स वगैरह पे आता था और पूरी दुनिया में ये सामान बेचा जाता था। तो यही इसमें हमें बताया गया है। अब हु वर द Weavers, तो जो Weavers थे, जो बुनकर थे, वो लोग कौन थे? तो Weavers जो हैं वो वीविंग का काम किया करते थे और स्किल जो है जनरेशन टू जनरेशन पास होती जाती थी। तो the Tanti weavers of Bengal, the Julahas और Moim weavers of North India, Sale और Kaikolar and Devangas of South India are some of the communities famous for weaving. तो ये भी आप लोगों को याद रखना ज़रूरी है कि कौन कौन सी कम्युनिटीज़ वीव किया करती थी, बुनकर कौन कौन हुआ करते थे। तो तंती जो है वो बंगाल के होते थे, जुलाहा जो है या फिर मोइम आप कह सकते हैं नॉर्थ इंडिया के, साले और कई कोलर और देवंगा साउथ इंडिया के Weavers हुआ करते थे। तो फर्स्ट स्टेज जो थी प्रोडक्शन की वॉज स्पिनिंग। सबसे पहले आप स्पिनिंग करेंगे, a work done mostly by women. तो स्पिन करेंगे, उनमें से धागा वागा जो होता है। फिर the charkha and takli were the household spinning instrument. तो रुई होती है ना, रुई को काटना, तो रुई जो काती जाती है ना उसको ही हम लोग स्पिनिंग बोलते हैं। तो रुई से आप लोगों ने कुछ मोटा सा धागा बना लिया। The thread was spun on the charkha and rolled on the takli. तो चरखा और तकली पर आप लोगों ने धागा निकाल लिया रुई से। When the spinning was over the thread was woven into cloth via weaver. तो धागा आपका बन गया, स्पिनिंग हो गई तो धागा बन गया रुई से। अभी जो धागा है इसको जोड़ा जाता है वीवर, जो वीवर होता है ना, बुनकर जो होता है वो इस धागे को जोड़ता है। ज़्यादातर communities, in most communities weaving was a task done by man. Weaving का काम मैन करते थे और स्पिनिंग का काम विमेन करते थे। और कलर टेक्सटाइल, जो कलर धागे होते थे उसको डाई किया जाता था ना, कलर अलग अलग कलर से डाई करते थे, नोन एज रंग रेज। तो रंग रेज मतलब रंग डाला जाता था उस पर।
Printed cloth for the printed cloth the weavers needed the help of specialist block printers known as chippakar. तो ये भी आपको याद रखना है कि चिप्पीगार, चिप्पीगार कौन होते थे? जो चिपका चिपका के मतलब ठप्पा सा मार देते थे उस कपड़े पर और अलग अलग उस पर डिज़ाइन बन जाते थे। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि चिप्पीगार कौन होते थे, तो ब्लॉक प्रिंटर्स, ब्लॉक की प्रिंटिंग कर देते थे वो कपड़े पे। और handloom weaving and the occupation associated with it provided livelihood for the millions of Indians. तो लाखों, हज़ारों लाखों इंडियंस जो है इस पर, इस काम में लगे हुए थे। तो ये पिक्चर जो है वो तंती वीवर ऑफ बंगाल की दिखा रखी है, पेंटेड बाय बेल्जियम पेंटर, और तंती वीवर जो है वो अपना काम कर रहा है। अब इंडियन टेक्सटाइल जो है वो डिक्लाइन होने लगी, उसका काफ़ी ज़्यादा उसमें गिराव आने लगा और फिर कैसे कैसे कॉटन मिल्स वगैरह उठ करके फिर आई। तो ये सारा का सारा ना हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आप देखेंगे। तो कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइए, अच्छा लगा तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए। Thank you.